आपके सरीर में भी किसी तरीके की बेचैनी हैं, खोन की कमी हैं, या चक्कड आते हैं, बीकनेस कमजोरी होती हैं, और आपने तरह तरह की सीरप इस्तमाल की हैं, तो आज की वीडियो में आपको एक ऐसी सीरप बताएंगे, एक ऐसा तावगत का टोनिक बताएंगे, जिससे आपको बहुत ही अच्छी रिजल्ट होता है, इसका अगर कमपनी की बात करें, और अगर इसकी प्राइज की बात करें, तो यह ज़्यादे प्राइज ना होते हुए, आपको एक सो चालीस रुपे की हर्मेटिकल स्टोर पे मिल जाती है, अब आपको बताएंगे कि आपको किस तरीके से करनी है, तो इसका जो आपको इस्तवाल करना है, वो सुबा साम यान की बीडी, खाने के आदा घंटे के बाद इस्तवाल करना है, और आपको परेज में क्या करना है, यह भी बताएंगे, आप सबसे पहले जान लीजिए, कि आपकी बोडी में जो बिलट की कमी होती है, इनेमिया होता है, वो किस बज़े साता है, तो आपकी बोडी में जो इनेमिया की प्रोब्लम होती है, यह वीकने होती है, यह आपकी इम्मूटी कम हो जाती है, तो यह आपकी लीवर के उपर डिपेंड करता है, आपने लीवर के तरह तरह के सीरप इस्तवाल किये, और आपके लीवर डैमीज है आपके HGPT बड़ी हुई आ रही है तो उससे में भी आपको बिलेट की कमी हो जाती है और जनरली अगर आपको किसी कोई चोट लग जाती है या कहीं से ज़्यादा रखत वैता है तो उससे में भी आपको बिलेट की कमी हो सकती है तो यह जो syrup है, इसका नाम आप देख लीजिए, 4C Red इसका syrup का नाम है, यह आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, 4C Red इस syrup का नाम है, company की बात करें तो यह Algam company की होती है, और इसकी अगर salt की बात करें, तो feric amino citrate folic acid with vitamin B12 के साथ में होती है, तो यह आपकी body में पहुचने के बाद में, आपकी immunity को बढ़ाएगी, आपकी weakness, कमजोरी को ठीक करेगी, और आपकी रुड़क्त पिर्तिरों तक छमता भी बढ़ाएगी, और रोक पिर्तिरों तक छमता भी बढ़ाएगी, तो आप इसका इसका करना है, आप सुबा साम इसका जो इस्तमाल कर सकते हैं, खाना खाने के बाद में, अगर आपके family में कोई बच्चे हैं, जिनकी उमर बारा साल है, तेरा साल है, तो वो एक एक डखकन यान के 5-5 एमर सुबा साम इस्तमाल करें, और बहुत तो लोग गलती ये करते हैं, कि syrup पे ज़्यादा ध्यान देते हैं बोड़ी पे कम ध्यान देते हैं, आपको syrup पे ध्यान नहीं दे करके आपको अपनी बोड़ी पर भी ध्यान देना, अपने खान पान को भी चैन कर तुना है, आज कल चुर लाइफ स्टैल हो गया हो, मॉम मॉस, चावमीन, बर्गर खाते हैं, फिर उनको problem आ जाती है, तो वो तरह तरह की syrup या डॉक्टर से संपर करती हैं, तो सबसे पहले आपको अपनी रोगी को या आपके अंदर कोई problem है, तो आपको यह देखना है कि problem आ किस वज़े से रही है, और जनरली आपको अगर weakness कमजोरी है, तो आप इस सीवर को इस्तमाल कर सकते हैं, आगे भी इसी तरी की वीडियो पाने के लिए हमारी चैनल को like, share, subscribe करने नहीं भूले, मैं आपका दोच डॉक्टर महम्मद आदे,